क्वेश्चन नंबर 61, 30 विद्यार्थियों की कक्षा में 40% लड़के और शेष लड़कियां हैं, तो कक्षा में लड़कियों की संख्या क्या है? तो देखिए 61 का कुल छात्र तो 30 है, ठीक है, और यहाँ से चालीस परसेंट, चालीस परसेंट क्या है, लड़के हैं, तो बाकी क्या होगा, 60% लड़कियां होगा। तो लड़कियों की संख्या पूछा गया है, तो 30 का है ना, 60% लड़कियां, तो 60 बटा कितना, 100, ये कट जाएगा तो आ जाएगा छतरी कितना, 18 लड़कियां है, ठीक है। आइए 62 नंबर क्वेश्चन, किसी कमरे में 45 मर्द और 30 औरतें हैं, तो कमरे में औरतों की प्रतिशत क्या है? पहले इसमें हम लोग को कुल संख्या निकालना होगा, ठीक है। तो कुल संख्या बराबर 45 हो जाएगा और प्लस औरतों की संख्या कितना है, 30, तो 45 प्लस कितना हो जाएगा, 30, तो ये आ जाएगा 75। अब पूछ रहा है औरतों का प्रतिशत कितना है, तो जिसका पूछेगा उसको हम लोग ऊपर लिखेंगे, तो औरतों का प्रतिशत, तो औरतें हैं कितना, 30, कितना में टोटल 75 में, 75 में 30 औरतें हैं, प्रतिशत निकालना है 100 से गुना कर देंगे, 25 चौके 100 कटेगा, 25 तिया 75 कटेगा, 3 से ये 10 बार में कटेगा, यानी कि 40% महिलाएं हैं यानी औरतें हैं। तिरसठ नंबर, बी अस्सी का 20% है, तो अस्सी का 20%, अस्सी का 20% तो 20 बटा कितना, 100, ये 20 पच्चीस 100 कट जाएगा, 5 से ही कट जाएगा 16 बार में, तो 80 का 20% कितना हो जाएगा, 16 आंसर। 64 नंबर क्वेश्चन में आइए, एक व्यक्ति अपनी आय का 25% बचाता है, यदि वह प्रति माह 3000 रुपये की बचत करता है तो उसकी मासिक आय कितनी होगी? चलिए देखिए, जितना 25% बचाता है, क्वेश्चन नंबर कितना है, 64, 25% बचाता है, ठीक है, और यही 25% जो है कितने के बराबर है, तो 3000 रुपये के बराबर है। तो 1% का अगर हम लोग यहाँ वैल्यू निकालें तो 3000 बटा कितना हो जाएगा, 25। अब इसे हम लोग काट सकते हैं 25 से 25 इकाई 25 और 5 0 25 दूनी 50, 120 बार में, यानी 1% का जो वैल्यू है 120 है।
तो पूछ रहा है क्या, आमदनी पूछ रहा है, मासिक आय क्या है। तो टोटल तो हंड्रेड परसेंट कमाता है, हंड्रेड परसेंट में से क्या करता है वो ट्वेंटी फाइव खर्च बचा लेता है, तो आमदनी तो हंड्रेड परसेंट होगा, है ना, आमदनी या मासिक आय। तो एक सौ बीस में क्या कर देंगे, सौ से गुना कर देंगे तो एक सौ बीस पर आ जाएगा डबल जीरो, यानी टोटल आमदनी है उसका बारह हजार रुपया। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, एक व्यापारी तीन हजार रुपये का माल खरीदता है, इस राशि में पाँच परसेंट की छूट मिलती है तो उसे वास्तव में कितने रुपये देने पड़ेंगे। चलिए तीन हजार रुपये का माल खरीदता है, इस राशि में पाँच परसेंट की छूट मिलती है तो उसे वास्तव में कितने रुपये देने पड़ेंगे। चलिए सामान है कितने का, तीन हजार का। सामान कितने का है, तीन हजार का। छूट कितने का मिल रहा है, छूट कितने का मिल रहा है, सामान है तीन हजार रुपये का, छूट मिल रहा है पाँच परसेंट का, मतलब सामान दिया गया होगा कितने परसेंट पर, पंचानवे परसेंट पर दिया गया होगा। तो एक जीरो एक जीरो दो जीरो ये खत्म हो जाएगा। अब इसको गुना कर लेंगे तो कितना मिलेगा, पाँच तिया पंद्रह और नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस, यानी कि अट्ठाईस सौ पचास रुपया में वो सामान उसे मिलेगा। सिक्सटी सिक्स, निम्नलिखित में कौन सी संख्या दो का हंड्रेड परसेंट प्लस दो का दो सौ का एक परसेंट के बराबर है। दो का हंड्रेड परसेंट, दो, दो का हंड्रेड परसेंट प्लस दो सौ का एक परसेंट, दो सौ का एक परसेंट, तो दो का हंड्रेड परसेंट और दो सौ का एक परसेंट, तो दो का हंड्रेड परसेंट कितना होगा, हंड्रेड बाई हंड्रेड, ये तो कट जाएगा, प्लस दो सौ का एक परसेंट, तो एक बटा कितना हो जाएगा सौ, ये दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, तो इधर से दो बचेगा, इधर दो से भी दो बचेगा, यानी कितना आ जाएगा इसका आंसर चार। सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, पैंतीस का कितना परसेंट चौदह होगा, तो जिसके साथ का लगा रहता है उसको हम लोग कहाँ लिखते हैं, नीचे। तो पैंतीस का कितना परसेंट चौदह होगा, तो जिसके बारे में पूछ रहा है उसको ऊपर लिखेंगे और सौ से क्या करेंगे, प्रतिशत निकालने के लिए गुना कर देंगे। काटिए इसको सात से सात पचे पैंतीस, इसको काटेंगे बीस पचे सौ, सात से काटेंगे सात दूनी चौदह, यानी कि कितना हो जाएगा चालीस परसेंट सिक्सटी सेवन का। सिक्सटी एट, किसी विद्यालय में छात्रों की कुल संख्या 500 है, यदि 125 छात्र अनुपस्थित हो तो उपस्थित छात्रों का प्रतिशत क्या होगा? टोटल कितना है? 500 छात्र है, ठीक है। अनुपस्थित कितना है? 125 छात्र, तो उपस्थित कितना होगा? घटा देंगे उपस्थित निकालने के लिए। 375 छात्र क्या है? प्रेजेंट है। तो अब प्रतिशत निकालना कि कितना छात्र उपस्थित है, तो जिसका पूछ रहा है उसको हम लोग कहाँ लिखते हैं? ऊपर, कुल को नीचे लिखेंगे, ठीक है, और प्रतिशत निकालने के लिए 100 से गुना करेंगे। ये कट जाएगा, 5 से इसको काटेंगे, पाँच सते पैंतीस, दो पाँच, पाँच छः पच्चीस, यानी कि पचहत्तर परसेंट छात्र, पचहत्तर परसेंट छात्र उपस्थित है, ठीक है। 68। अब इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 69 को सॉल्व करते हैं। 69, 600 विद्यार्थियों में 240 बालिकाएं, 600 विद्यार्थियों में 240 बालिकाएं, बालिकाओं का प्रतिशत निकालिए। 600 विद्यार्थियों में 240 बालिकाएं, तो बालिकाओं का प्रतिशत निकालिए। तो टोटल कितना है? 600 विद्यार्थी है, ठीक है, 240 बालिकाएं हैं, तो जिसका पूछ रहा है उसको ऊपर, और प्रतिशत निकालने के लिए 100 से गुना, दो जीरो से दो जीरो कटेगा, छः चौके चौबीस, यानी कि ये हो जाएगा 40%। 3 का 10% किसके बराबर है? तो 3 का 10% दस बटा सौ होगा, जीरो से एक जीरो कटेगा, तीन बटा दस, यानी कि जीरो पॉइंट थ्री के बराबर है। क्वेश्चन नंबर 71, दशमलव में व्यक्त करने पर 200% किसके बराबर होगा? तो दो सौ परसेंट, दो सौ परसेंट है तो परसेंट हटाएंगे तो 100 से भागा आ जाएगा, तो 2 के बराबर होगा, या 2.00 है ना, 2 है, इसे हम लोग लिख सकते हैं 2.00। 72, सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन, एक व्यक्ति अठारह सौ रुपया प्रति माह कमाता है और अपनी कमाई में दस परसेंट बचत करता है, वह कितनी बचत करता है? तो देखिए बचत कितना करता है, अठारह सौ रुपया कमाता है, दस परसेंट बचत करता है, तो बचत कितना करेगा, ये दो जीरो दो जीरो खत्म हो जाएगा, यानी कि एक सौ अस्सी रुपया क्या करेगा वो बचत करेगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, प्रीति की दैनिक आय एक सौ अस्सी रुपया है, वह पैंतालीस रुपया भोजन पर व्यय करती है, उसने भोजन पर अपनी व्यय का कित, अपनी आय का कितना परसेंट व्यय करता है? तो टोटल देखिए इसमें प्रतिशत व्यय भोजन पर कितना हो जाएगा सेवेंटी थ्री में, टोटल देखिए उसमें क्या है कि एक सौ अस्सी रुपया आय है, पैंतालीस रुपया भोजन पर व्यय करती है, तो पैंतालीस हो जाएगा बटा एक सौ अस्सी, मतलब कुल जो आय है उसको हम लोग नीचे लिखेंगे, जो निकालना उसको ऊपर, और सौ से बगल में गुना करेंगे, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, इसको काट दो तीन से तो तीन छः अठारह, इसको काटेंगे तीन से तो पंद्रह, और कटेगा ये तीन से काटो तीन दूनी छः, तीन से काटेंगे इसको तीन पचे पंद्रह, दो पचे दस, यानी कि कितना परसेंट व्यय करती है तो पच्चीस परसेंट व्यय करती है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, अड़तालीस कितना प्रतिशत है साठ का? तो जिसके साथ का लगा रहता है उसको हम लोग नीचे लिखते हैं, तो साठ का अड़तालीस कितना प्रतिशत है, तो अड़तालीस ऊपर हो जाएगा, गुने कितना सौ, एक जीरो से एक जीरो छः आठ अड़तालीस, यानी कि हो जाएगा अस्सी प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, तीन बटा पाँच को प्रतिशत में बदले, तो तीन बटा पाँच को प्रतिशत में बदले तो भिन्न है, भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुना करते हैं, तो पाँच से इसको करेंगे है ना, तो पाँच से बीस बार में, यानी कि कितना हो जाएगा साठ प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, zero point छः का मान क्या होगा? तो जीरो पॉइंट छः का मान प्रतिशत में निकालना है, जीरो पॉइंट छः, इसको लिख सकते हैं छः बटा दस, इसको प्रतिशत में बदलना है, ठीक है, तो प्रतिशत में बदलना है तो छः बटा दस को कितना से गुना कर देंगे, सौ से एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा कितना परसेंट, साठ परसेंट।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, अठारह परसेंट का लघुत्तम रूप क्या है? सेवेंटी सेवन, अठारह परसेंट है तो अठारह परसेंट को लिख सकते हैं अठारह बटा कितना सौ। लघुत्तम रूप पूछ रहा है तो इसको हम लोग क्या करेंगे, काट छाट कर छोटा कर देंगे। तो काट लेते हैं इसको, नौ दूनी अठारह कटेगा, पचास दूनी पचास कटेगा, तो लघुत्तम रूप कितना हो जाएगा नौ बटा पचास। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, छब्बीस परसेंट का दशमलव रूप क्या होगा? तो छब्बीस परसेंट को दशमलव में बदलना है तो छब्बीस परसेंट है तो इसको लिख सकते हैं छब्बीस बटा सौ, नीचे डबल जीरो सौ से भाग देना, दशमलव सौ दो अंक के पहले पड़ जाएगा, यानी जीरो पॉइंट टू सिक्स आंसर हो जाएगा दशमलव में। सेवेंटी नाइन, वह संख्या ज्ञात करें जिसका बीस परसेंट बीस हो। वह संख्या ज्ञात करें जिसका बीस परसेंट बीस हो। तो मान लेते हैं संख्या कितना एक्स, तो एक्स का बीस परसेंट बीस बटा सौ कितना है बीस है, तो एक्स बराबर हो जाएगा कितना बीस पच्चीस सौ पाँच बार में कट जाएगा, एक्स बटे पाँच बराबर बीस। इसको हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, एक्स बराबर कितना सौ, तो जो संख्या है वो कितना है सौ हो जाएगा। तीस, हम्म, अस्सी ना, क्वेश्चन नंबर अस्सी, यदि ए की आय बी की आय से पचास परसेंट अधिक हो तो बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत कम है? ए की आय बी की आय से पचास परसेंट अधिक है तो ए की आय जो है बी की आय से पचास परसेंट अधिक है, तो बी की आय को मानेंगे, जिससे अधिक रहता है उसे मानेंगे, और ए की आय कितना हो जाएगा डेढ़ सौ। अगर बी की आय सौ है तो ए की आय कितना हो जाएगा डेढ़ सौ। अब करें कि बी की आय ए की आय से कितना प्रतिशत कम, तो कितना कम है पचास कम है, तो प्रतिशत कमी निकालना है, तो प्रतिशत कमी कितना, तो जितना कम है उसको ऊपर, कितना से कम है एक सौ पचास से ना कम है तो एक सौ पचास हो जाएगा, और सौ से गुना करेंगे, यहाँ से एक जीरो कट जाएगा, इसे हम लोग काटेंगे, पाँच तिहाई पंद्रह और पाँच दहा के पचास, यानी कि सौ बटा कितना तीन, तो तैतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत क्या हो जाएगा कमी। क्वेश्चन नंबर अस्सी, क्वेश्चन नंबर इक्यासी, अट्ठाईस का पैंतीस परसेंट क्या होगा? एट्टी वन, अट्ठाईस का पैंतीस परसेंट, तो अट्ठाईस का पैंतीस परसेंट निकाला तो अट्ठाईस का पैंतीस बटा कितना, सौ, चार से इसको काटिए तो सात चौ अट्ठाईस, चार से इसे काटेंगे बीस पचे, चार से इसे काटेंगे पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, इसको काटिए सात पचे पैंतीस, पाँच पच्चीस, तो ये आ जाएगा कितना उनचास बटा पाँच। तो प्रतिशत में आंसर दिया है इक्यासी का इक्यासी, प्रतिशत में बदल देंगे इसको, पाँच नौ पैंतालीस, चार जीरो पनी अट्ठाईस, यानी कि हो जाएगा नाइन पॉइंट एट प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर एटी टू, पैंतालीस रुपया नौ सौ का कितना प्रतिशत है? पैंतालीस रुपया नौ सौ का कितना प्रतिशत है? तो देखिए किसका पूछ रहा है, नौ सौ से ना, तो नौ सौ का तो का जिसमें लगा नीचे, तो कितना रुपया, पैंतालीस रुपया, तो सौ से गुना कर देंगे प्रतिशत में बदलने के लिए, नौ पचे पैंतालीस, तो ये कितना प्रतिशत हो गया, पाँच प्रतिशत हो गया। क्वेश्चन नंबर एट्टी थ्री में देखिए, एक वर्ग की भुजा को बीस परसेंट घटाने से उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की कमी होगी? वर्ग की भुजा को बीस परसेंट घटा दिया जाता है, ठीक है, तो देखिए बीस परसेंट घटा दिया जाता है, मान लेते हैं पहले भुजा कितना है, सौ है, है ना, तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, वर्ग का क्षेत्रफल भुजा गुने भुजा, सौ गुने कितना हो जाएगा सौ, यानी कि दस हजार हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दस हजार। अब हम लोग क्या करते हैं कि बीस परसेंट का कमी कर दिया, बीस परसेंट का कमी कर दिया, घटा दिया, तो बीस परसेंट का कमी कर दिया तो अस्सी हो गया। अब क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, अस्सी गुने अस्सी, यानी कि चौंसठ सौ रुपया। कहता है कितना का कमी आएगा, तो कमी देखिए कितना का आ रहा है, छत्तीस सौ का कमी आ रहा है, है ना, तो कमी प्रतिशत निकालना है, तो छत्तीस सौ कमी ऊपर हो जाएगा, और कितना से कम है, तो दस हज़ार से कम है, और गुना क्या कर देंगे सौ से, दो जीरो से दो जीरो खत्म, ये दो जीरो से ये दो जीरो खत्म हो जाएगा, तो ये आ जाएगा कमी छत्तीस percent. Question number eighty four.
चार सौ का तीस परसेंट कितना होगा? तो चार सौ का तीस परसेंट, तो चार सौ का तीस बटा कितना, सौ, दो जीरो दो जीरो खत्म, चार तिहाई बारह, एक सौ बीस हो जाएगा, है ना। क्वेश्चन नंबर एटी फाइव, प्रीति का वेतन सोनी के वेतन से पंद्रह परसेंट अधिक है। प्रीति का वेतन सोनी के वेतन से पंद्रह परसेंट अधिक है, तो प्रीति का वेतन सोनी के वेतन से पंद्रह परसेंट अधिक है, तो सोनी को सौ मानेंगे और प्रीति को एक सौ पंद्रह मानेंगे। अब इसमें क्या पूछे, यदि सोनी का वेतन ग्यारह सौ है तो प्रीति का वेतन बताइए। सोनी का वेतन ग्यारह सौ है, मतलब सौ का जो वैल्यू दिया है, ठीक है, सौ का वैल्यू कितना दिया है, ग्यारह सौ, है ना। ये सोनी का वेतन है, तो सोनी का वेतन ग्यारह सौ, तो सौ बराबर कितना, ग्यारह सौ। अब देखिए हम लोग यहाँ से क्या करते हैं, सौ प्रतिशत मान सकते हैं इसको, ठीक है। अब एक प्रतिशत की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो ग्यारह सौ बटा कितना हो जाएगा, सौ। अब हम लोग को प्रीति का वेतन निकालना है, तो प्रीति ये एक परसेंट का वैल्यू हो जाएगा कितना, ग्यारह। तो प्रीति का वेतन कितना है, एक सौ पंद्रह परसेंट है, तो एक सौ पंद्रह परसेंट का मतलब है कि एक सौ पंद्रह में ग्यारह से गुना करेंगे तो ग्यारह पच्चीस पचपन, ग्यारह एक है ग्यारह, ग्यारह और पाँच सोलह, ग्यारह एक है ग्यारह एक बारह सौ पैंसठ हो जाएगा इसका वेतन, पचासी का बारह सौ पैंसठ। आई क्वेश्चन नंबर छियासी। क्वेश्चन नंबर छियासी, एक आदमी मासिक आय का चौरासी परसेंट खर्च करके दो सौ चालीस रुपया बचाता है। मासिक आय का चौरासी परसेंट खर्च करके दो सौ चालीस रुपया बचाता है। खर्च कितना करता है, चौरासी परसेंट। तो जब टोटल सौ कमाता होगा तो खर्च करता है कितना, चौरासी परसेंट। तो बचत कितना करता है बताइए, चौरासी है तो सोलह परसेंट बचत करता होगा, तो सोलह परसेंट बचत के बराबर ही सोलह परसेंट बचत के बराबर कितना कितना बचत करता है, दो सौ चालीस रुपया। तो सोलह परसेंट के बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस। तो एक परसेंट निकालेंगे यहाँ से तो ये हो जाएगा दो सौ चालीस बटा सोलह। काट सकते हैं, आठ दूनी सोलह, आठ त्रिके चौबीस, दो यानी कि पंद्रह बार में ये भी कट जाएगा। तो एक परसेंट का हो गया पंद्रह। तो कितना आमदनी मासिक आय पूछ रहा, तो मासिक आय कितना, हंड्रेड परसेंट कमाता होगा। आय कितना परसेंट, हंड्रेड परसेंट। तो हंड्रेड परसेंट यानी पंद्रह गुने सौ यानी कि कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ रुपये उसका वेतन हो जाएगा। छियासी। क्वेश्चन नंबर सतासी में देखिए, Zero point five into zero point five का कितना प्रतिशत जीरो पॉइंट फाइव है? तो देखिए जिसमें का लगा रहेगा उसको नीचे लिखेंगे। तो देखिए जीरो पॉइंट फाइव गुने जीरो पॉइंट फाइव में का लगा हुआ है, का जीरो पॉइंट फाइव कितना प्रतिशत है, तो इसको निकालना था, इसको ऊपर लिख दिए और सौ से गुना कर देंगे। जीरो पॉइंट फाइव से एक जीरो पॉइंट खत्म हो जाएगा, ठीक है। अब हमारे पास है सौ बटा जीरो पॉइंट पाँच, इस पॉइंट को हटाएंगे तो दशमलव के बाद एक अंक है तो एक जीरो यहाँ पड़ जाएगा, ठीक है। तो यानी एक हज़ार बटा कितना हो जाएगा पाँच, और ये दो सौ बार में कट जाएगा, है ना। तो कितना परसेंट हो जाएगा, दो सौ परसेंट। अट्ठासी, गांधी शिक्षण संस्थान में एक जांच परीक्षा में सात सौ छात्र सम्मिलित हुए, जिसमें तीस परसेंट छात्र असफल हो गए, तो कितने परसेंट छात्र सफल हुए? देखिए तीस परसेंट कहता है कि असफल हो गया, तो सफल कितना हो गया होगा, सत्तर परसेंट छात्र सफल हो गया होगा। कुल छात्र का सत्तर परसेंट सफल हो गया, तो कुल छात्र कितना है सात सौ, तो सात सौ का सत्तर सात सौ हो गया। तो सफल छात्रों की संख्या निकालना है, तो सात सौ का कितना निकाल देंगे सत्तर परसेंट, दो जीरो से दो जीरो खत्म, सात सते उनचास, चार सौ नब्बे आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 89 और ये लास्ट क्वेश्चन है। यदि किसी राशि में पाँच परसेंट और छः परसेंट की कमी की जाए तो प्रतिशत कमी क्या होगी? यदि किसी राशि में पाँच परसेंट और छः परसेंट की कमी की जाए तो प्रतिशत कमी क्या होगी? चलिए देखिए, मान लेते हैं कि राशि कितना है, सौ है, पाँच परसेंट का कमी करेगा, इसमें पाँच परसेंट का कमी करेगा तो पंचानवे हो जाएगा, है ना। पाँच परसेंट की कमी करेगा तो कितना प्रतिशत बचेगा ये, पंचानवे। अगर तो छः परसेंट का फिर कमी कर देंगे तो पंचानवे था, अब इसका हम लोग कितना परसेंट कमी कर देंगे, छः परसेंट, तो चौरानवे परसेंट है ना, चौरानवे बटा कितना हो जाएगा ये सौ हो जाएगा। तो ऐसे तो बहुत दिक्कत हो जाएगा इसमें, ठीक है। तो इसमें क्या करना है कि पाँच परसेंट की कमी करेगा, है ना, पाँच परसेंट की कमी और छः परसेंट की कमी, तो एक फार्मूला हमारे पास है, इस ये नियम से ही बना सकते हैं, लेकिन ये बहुत लंबा जाएगा। तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं कि x plus y minus x गुने वाई बटा कितना सौ। अगर कमी किया जाता है, लगातार कमी किया जाता है, है ना, तो हम लोग क्या करते हैं x plus y माइनस एक्स गुने वाई बाई सौ। जैसे पाँच परसेंट का कमी तो पाँच, छः परसेंट का कमी तो छः, माइनस पाँच गुने छः और बटा कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, ठीक है। तो पाँच छः ग्यारह माइनस पाँच छः का तीस बटा कितना सौ, एक जीरो से एक जीरो कटेगा ये, तो ग्यारह माइनस तीन बटा कितना दस, तीन बटा दस ग्यारह माइनस जीरो पॉइंट ये कितना हो जाएगा थ्री, दशमलव एक अंक के पहले पड़ेगा, तो इसको हम लोग घटाएंगे तो आ जाएगा टेन पॉइंट सेवन आंसर। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही और ये चैप्टर प्रतिशत का समाप्त हो गया। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो, कॉन्सेप्ट अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए। धन्यवाद।